Hello everyone, welcome back to our channel UNIV PREP HUB। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ 26 फरवरी के Current Affairs। ये 25 और 26 फरवरी दोनों के Current Affairs हैं यहाँ पर, और रिकैप वीडियो भी जल्दी ही आ जाएगी। अभी आपको अगर, अम, हम हमारे से पीडीएफ चाहिए जिसमें Current Affairs, polity, static GK है, उस पीडीएफ के लिए आपको पे करने होंगे ओनली 399। ये है पेटीएम लिंक और पेटीएम आईडी। आपको स्क्रीनशॉट लेके भेजना होगा पेमेंट के बाद इस WhatsApp नंबर पे। अभी के लिए आगे चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ये एमसीक्यू जो है वो खुद की आज Important News है, इस ये वन लाइनर था इसलिए मैंने इसे ऐसा एमसीक्यू फॉर्मेट में लाई हूँ। Defence Security Corps celebrated its dash the raising day on 25th February. 25th February को डिफेंस सिक्योरिटी कॉर्प्स का रेजिंग डे यानी कि फाउंडेशन डे जिसे आप कह सकते हैं होता है। वो कौन सा एडिशन था उसका? 76, 77, 74 और 79। Correct answer is answer number B, 77. Defense Security Corps celebrated 77th Raising Day on 25th February. The corps was raised on this day in 1947 as Defense Department Constabulary. 1947 में बनी थी ये, आज ही के दिन, 25th February 1947. Moving on to the next question. Question number 2. India to be the third largest economy by dash predicts global investment advisory firm Jefferies. एक ग्लोबल इन्वेस्टमेंट, अ, फर्म है जेफरीज करके, उसने ये प्रिडिक्ट किया है कि इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी, लेकिन कब तक, कौन से ईयर तक? ए 2027, बी 2025, सी 2030 और D 2024। Correct answer is A 2027। A twenty, uh, 2027 तक इंडिया को जेफरीज ने प्रिडिक्ट किया है कि वो द थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी। It is said that over the next 4 years, India's GDP will likely touch 5 trillion US dollars. अगले 5 सालों में इंडिया की जीडीपी 5 ट्रिलियन डॉलर से भी ज़्यादा हो जाएगी और ये लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा by 2027, overtaking Japan and Germany, maintaining the status of fastest growing large economy. अ, और इसके आगे इन्होंने ये भी लिखा है कि 10 ट्रिलियन यूएस डॉलर की प्रिडिक्ट किया है इसी गोल्डन, अ, ग्लोबल फर्म ने कि 10 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाएगी बाय 2030। इंडिया, अ, इंडियन स्टॉक मार्केट की वैल्यू इतनी हो जाएगी, हो जाएगा ये 10 ट्रिलियन यूएस डॉलर। फिलहाल तो हमारी फाइव क्या, हमारी three point something trillion dollar है।
making us a fourth or fifth, fifth largest economy. Moving on to the next question, question number 3. In which city Prime Minister Narendra Modi will inaugurate Bharat Tex 2024 at Bharat Mandapam on February 26? यानी कि आज भारत मंडपम में भारत टेक्स 2024 को इनॉग्रेट किया है माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। अब भारत मंडपम बहुत इजी है, भारत मंडपम न्यू दिल्ली में ही है, जो, जिसको आप, जहाँ पे सारे आपके फेयर्स भी लगते हैं उसको, आई डोंट नो, उसको उस प्रगति मैदान जिसको भी कहा जाता है, वो भारत मंडपम वहीं पे ही है। बहुत लार्ज एरिया है, तो वहीं पे ही है। तो answer number A, answer A है New Delhi. Prime Minister Narendra Modi will inaugurate the Bharat Tex 2024 at Bharat Mandapam in New Delhi. This textile event is considered one of the largest ever global textile events to be organized in India, with more than 100 countries participating. Next, question number 4, 3 new criminal laws to be effective from 1st October, 1st August, July 1st or June 1st. Correct answer is July 1st, 2024. ये 3 न्यू क्रिमिनल लॉज बने हैं, लेकिन उनकी ऑफिशियल डेट नहीं आई थी कि कब से इन्फोर्स किए जाएंगे, तो 1 जुलाई 2024 से करे जाएंगे। अब देख लीजिए कौन-कौन से आपके नए, अ, एक्ट्स या अब तो वो बन गए हैं लॉ, कौन-कौन से बने हैं। पहला है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, जिसने रिप्लेस किया है इंडियन पीनल कोड ऑफ 1860 को। भारतीय न्याय संहिता 2023 ने रिप्लेस किया है code of criminal procedure of 1898 और भारतीय साक्ष्य अभिन-, अभि-, अधिनियम ने 2023, सॉरी ये, अ, सीरीज गलत हो गई है शायद, ये रिस्पेक्टिवली नहीं है, बट इन तीनों ने इन तीनों को रिप्लेस किया है। तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम, अ, Indian evidence act of 1872, यानी कि ये तीन जो हैं इन्होंने इन तीनों को रिप्लेस किया है, ये आपको पता होना चाहिए। एग्जैक्टली किसने किसको किया है ये मुझे थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। Moving on to the next, India Japan joint exercise Dharam, Dharam Guardian commences in Rajasthan. Dharam Guardian India और जापान की ज्वाइंट एक्सरसाइज है, ये आर्मी एक्सरसाइज है और इसका फिफ्थ एडिशन था ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज, ठीक है, अ, जिसको किया गया था इंडियन आर्मी और Japan ground self defence force के द्वारा, जो महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में हुआ था, ये राजस्थान में है। इंडियन आर्मी कंटिंजेंट, अ, में रिप्रेजेंटेटिव बन के गया था राजपुताना राइफल्स। इसके अलावा इंडिया और जापान की जो एक्सरसाइज होती है वो है जिमेक्स होती है। इसके अलावा इंडिया और जापान की एक्सरसाइज जो कि नेवी एक्सरसाइज है।
आगे चलते हैं। Next is India born economist Geeta Batra named as first women director of World Bank's G E F. अब एक इंडियन बॉर्न इकोनॉमिस्ट हैं गीता बत्रा, वो पहली आ, महिला डायरेक्टर बनी है वर्ल्ड बैंक जी ई एफ के। जी ई एफ क्या है? जी ई एफ है global environment facility, full form ये है World Bank's global environment facility. तो गीता बत्रा एक इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं, इन्हें नया डायरेक्टर बनाया गया है इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन ऑफिस में of the World Bank's global environment facility. It is making her the first ever woman from a developing country. ये डेवलपिंग कंट्री से पहली आ, महिला हैं इस पोस्ट को आ, लेने वाली, और इनको sixth G E F council meeting जो वॉशिंगटन में हुई थी तभी चुना गया था। Moving on to the next news, Haryana chief minister launch Savera program for early screening and detection of increasing breast cancer in women. Haryana के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर हैं, उन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है सवेरा। इससे क्या होगा, ये अर्ली स्क्रीनिंग करवाएंगे और डिटेक्शन कराएंगे किस चीज़ का, ब्रेस्ट कैंसर का, जो आजकल बहुत औरतों में पाया जा रहा है, इसकी संख्या बहुत बढ़ी जा रही है, इसलिए इन्होंने इसका पहले से ही लेके आए हैं कि पहले ही डिटेक्ट कर दिया जाए ताकि उसका इलाज हो सके। Savera initiative marks the first of its kind in the country. ये पहला इनिशिएटिव या पहला ऐसा प्रोग्राम है ब्रेस्ट कैंसर को लेके जो पूरी कंट्री में हुआ है, और वो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर जी ने किया है। It is initiated by the Medanta Foundation. Initiate कौन कर रहा है इसमें? Medanta foundation. Next Texas है PM Modi inaugurates Sudarshan Setu, India's longest cable stayed bridge. देखिए, India's longest, one of the kind, right, first female, ऐसे जो जितने भी न्यूज़ होती हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, most of the important news होती हैं, क्योंकि आज भी नील आर्मस्ट्रॉन्ग को ही जानते हैं जिसने मून पे फर्स्ट कदम रखा था या मून पे फर्स्ट लैंड किया था। तो first is really important. Prime Minister Narendra Modi inaugurated India's longest cable stayed bridge in Gujarat Dwarka. ये कहाँ है? ये गुजरात में है। इसका नाम है the Sudarshan Setu, connecting Okha and Beyt Dwarka island. ये एक आइलैंड है, ओखा से बाइट को कनेक्ट करता है। ये कंस्ट्रक्ट हुआ है 979 करोड़ रुपीस की कॉस्ट पे, और उन्होंने पीएम मोदी ने ही इनका फाउंडेशन स्टोन रखा था दो अक्टूबर 2017 में। और ये ब्रिज है जो two point three kilometre long है और फोर लेन है और twenty seven point two zero metre wide है और Two point five zero metre wide footpaths भी दिए हुए हैं दोनों साइड पे ब्रिज में। The bridge was known as signature bridge, पर उसको रीनेम कर दिया है सुदर्शन सेतु या सुदर्शन ब्रिज कर दिया है। बीट जो है द्वारका आइलैंड है वो ओखा पोर्ट के पास ही है, जो कि तीस किलोमीटर के डिस्टेंस पे है द्वारका टाउन से। और द्वारका टाउन फेमस है द्वारकाधीश टेंपल के नाम से, जो कि लॉर्ड कृष्णा का टेंपल है। तो एक के बाद एक के बाद एक कनेक्ट, कनेक्शन, कनेक्शन ही कनेक्शन है। तो ये ब्रिज बहुत ज़्यादा इसीलिए मायने रखता है। आगे चलते हैं। Prime Minister Narendra Modi dedicates five AIIMS at Rajkot, Bathinda, Raebareli, Kalyani and Mangalagiri to the nation. Prime Minister Narendra Modi ने पांच नए AIIMS All Indian Institute of Medical Science को डेडिकेट किया है नेशन को, जो कि राजकोट गुजरात में है, एक भटिंडा पंजाब में है, रायबरेली उत्तर प्रदेश, कल्याणी वेस्ट बंगाल और मंगलागिरी आंध्र प्रदेश में। ये पांच एम्स को कंस्ट्रक्ट करने की जो टोटल कॉस्ट आई है वो है six thousand three hundred and fifteen point two three crore. और राजकोट राजकोट गुजरात में ये फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है, यानी कि पहला एम्स बनने जा रहा है, बना है मतलब। Next is sports winners in armed forces will get financial incentives. अब हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है कि जो स्पोर्ट्स विनर्स हैं उनको इस बार कुछ दिया जाएगा, कुछ फाइनेंशियल इंसेंटिव, यानी कुछ पैसा या कुछ रकम दी जाएगी। तो बाई पहली तो न्यूज़ ये है इससे पहले कि by twenty twenty eight and twenty twenty nine India's annual defence product production expected to touch three lakh crore. दो हज़ार अट्ठाईस और उनतीस में ये कहा जा रहा है कि इंडिया की जो डिफेंस प्रोडक्शन होगी वो थ्री लाख करोड़ को टच कर जाएगी और जो डिफेंस एक्सपोर्ट होगी वो फिफ्टी थाउजेंड करोड़ होगी, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। अब इस आ, इस पे वापस आते हैं अपने टाइटल वाली बात पे कि डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने अप्रूव किए हैं financial incentive for armed forces personnel who bagged medals in the ninth Asian Games and the fourth Asian Para Games held in Hangzhou China. Nineteenth Asian Games और fourth edition Asian Para Games का जो हांगझोउ चाइना में हुआ था उनको मिलेगा मेडल, उसमें जो मेडल जिनको मिले हैं उनको मिलेगा ये पैसा, ठीक है। For the games gold medal winners will receive a cash reward of twenty five lakh each and silver medal winners fifteen lakh each and bronze medal winners rupees ten lakh each. पच्चीस लाख गोल्ड को, गोल्ड मेडलिस्ट को, पंद्रह लाख सिल्वर मेडलिस्ट को और दस लाख ब्रॉन्ज मेडलिस्ट को दिया जाएगा, ऐसा राजनाथ सिंह हमारे डिफेंस मिनिस्टर का कहना है। आज के लिए इतना ही। That was it for the video. Thank you.